Bigg Boss 17 में इस समय फैमिली वीक चल रहा है। इस शो में अंकिता लोखंडे और विकी जैन से मिलने के लिए कपल्स की मां आई, जिन्होंने अपने बच्चे को समझाने का काम किया। अंकिता और विकी की मां ने खेल में कम से कम लड़ाई करने की बात कही। इसी बीच अंकिता लोखंडे की सासू मां ने बहू रानी से अपनी नाराजगी भी जाहिर कर दी। विकी की मां ने शो से बाहर आकर भी अंकिता के खिलाफ कई बातें कही, जिस वजह से कई सेलेब्स इस पर अपनी राय दे रहे हैं। वहीं अब ऐश्वर्या शर्मा ने भी विकी जैन की मां को खरी खोटी सुनाई है। दरअसल बिग बॉस 17 में विकी जैन की मां ने अंकिता लोखंडे को बताया था कि उन्होंने जब विकी को लात मारी तो विकी के पापा ने सीधा एक्ट्रेस की मां को फोन कर दिया था और पूछा था कि क्या वह भी अपने पति को ऐसे ही लात मारी थी। अंकिता ने अपनी सासू मां की ये बात सुनकर पूरे जैन परिवार से माफी मांगी थी। अंकिता के सासू मां के इस व्यवहार पर कई सेलेब्स अपनी राय दे रहे हैं, जिसमें अंकिता के खिलाफ खड़ी होने वाली ऐश्वर्या शर्मा भी शामिल हो गई हैं। ऐश्वर्या शर्मा ने इस मौके पर अंकिता लोखंडे का सपोर्ट किया है। पिंक विला से बात करते हुए ऐश्वर्या शर्मा ने कहा कि उन्हें विकी की मां का ये कहना पसंद नहीं आया कि पति देवता होता है। उन्होंने कहा कि विकी कोई देवता नहीं है और उन्होंने अंकिता को बहुत कुछ कहा है। ऐश्वर्या शर्मा ने आगे ये भी कहा कि दोष हमेशा महिला पर मढ़ दिया जाता है। वह सिर्फ इसलिए बोल रही हैं क्योंकि विकी उनका बेटा है, वह उससे कुछ नहीं कर रही हैं और सिर्फ अंकिता पर आरोप लगा रही हैं। ऐश्वर्या शर्मा ने माना कि उन्हें अंकिता बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन इस बार उन्हें विकी की मां की बात बुरी लग गई है। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और ENTERTAINMENT की खबरों के लिए देखते रहिए ABV ENTERTAINMENT.